स्टुडेंट्स, हैलो पैरेंट्स, कल हमने EBS का चैप्टर और सेकंड का पेपर बनाया था, EBS का, आज हम चैप्टर थर्ड का बनायेंगे और फॉर्थ का, क्योंकि अब भी एक्जाम आ रही है, और स्कूल बंद है आज भी, पर बच्चों पीडिएफ से सीख रहे हैं, पर क पैरेंट्स से, उन्होंने बोला था, कि आप पेपर बनायें, तो मैंने थर्ड का पेपर बनाया है, वीच एक्टिविटी नेट्स, दा लेश्ट वाटर, MCQ है, आप सोच रहे होगो, कि यह MCQ है, तो उसमें उप्शन क्यों नहीं है, तो मैंने उप्शन जान पुछके नही देती हूँ, अगर ऑप्शन होगे, तो बच्चे क्या करेंगे, फॉस्ट है, तो उसमें यह चार ऑप्शन है, तो इसमें से तीसरा हमें याद रखना है, इस तरह से वो याद रखेंगे, पर आप ऐसे करवाओगे, तो बच्चे को ऑप्शन, डूढ़ने ऑप्शन की तो इसमें आएगा, making a cup of tea, चाही बनाते हैं, तो उसमें थोड़ी मात्रा में पानी चाहिए, चूज दा, प्लेस वेर, यूगेट दा, मैक्सिमम अमाउंट अप वाटर, सबसे ज्यादा पानी किसमें होता है, तो C आएगा इसमें, फिर है, for which of the following activities, वाटर इस नौट रेक तो नहीं लिखा है, तो मैंने यहाँ पे option नहीं लिखा है, यहाँ प्र दिर्फचों की जो थर्ड की books है, उसमें देखोगे तो option दीए होते हैं, तो उसमें से भी बच्चेğे लरन करेंगे, पर क्या करेंगे वो यहाँ पे option दिया है, तो वो spelling नहीं नहीं करेंगे, तो इसमें से इसमें आएगा टू प्ले खेलते हैं तो पानी की जरूरत नहीं होती फिर फॉर्थ नंबर वीच एक्टिविटी नीड दा मैक्सिमम वाटर तो मैक्सिमम वाटर किसमें चाहिए तो उसमें भी आएगा watering the fields क्योंकि खेत में पानी जब डालते है तो उसमें पानी चाहिए और वो भी हमें ज्यादा चाहिए कि ऐसा नहीं है कि एक बकेट या दो बकेट पानी चाहिए तो हो जाएगा फिर question 2 है one word और one sentence तो हमें एक सब्ड में जवाब लिखना है name two animals which live in water तो जो पानी में रहते है animals उसके answer जवाब लिखने है तो हम frog turtle ऐसे लिख सकते है fish or turtle फिर है name the trees three forms of water तो हमें इसमें three नाम लिखने है पानी की तो इसमें आएंगे ice water और water vapor ये नहीं लिखो तो भी pond, leg और cb चलेगा ठीक है next question name any two activities which you can do with water तो इसमें आएगा आपका answer किस तरह से पानी की ज़रुआत use होते है किस activities से हम use कर सकते है तो bathing, washing clothes या washing car कुछ भी लिख सकते हो फिर है name any two activities which you can know without water तो पानी के पागेर कौनसी दो activities कर सकते हो तो एक तो play है और speaking दोनों में पागेर पानी के चलता है question third in circle the odd one out इसमें से जो odd है वो हमें अलग करना है तो bucket, tub, jug और river ठीक है तो bucket, tub और जग क्या है एक product ऐसे बोल सकते है और river है तो ये odd में आएगा तो हमें river पर take करनी है इसी तरह से cow, sparrow, tiger, whale तो इसमें से ऊड़ सकता है ये sparrow, बाकी तो ये पानी में रहता है और ये दोनों हैं land पे रहते है तो इसमें से भी sparrow आएगा तीर है washing, bath, cooking, sleeping तो इसमें भी आप देखोगे तो sleeping है, वो अलग आएगा क्योंकि इन दिनों में पानी के जरूरत है इस sleeping में है, पानी के जरूरत नहीं है न, तो वो अलग आएगा इसी तरह से है rice, weight, barley, well तो ये सतीन है, वो जो है, वो क्या बोलते हैं, उसे खाने की चीज में यूज होता है और इसमें पानी रहता है तो ये अलग से होगा इसी तरह से fill in the blank है तो front fill in the blank है उसमें भी मैंने option नहीं दिये आपके बच्चे को ऐसे बिना option के ही सिखाना है आपको many things blank in water and become a part of it तो इसमें आएगा dissolver blank is the solid form of water तो इसमें आएगा ice solid form होता है न, जो ice होता है water यानि जो बरफ होता है न, वो solid form में होता है third number, without water blank is impossible on the earth life next है, the huge source of salty water is तो sea इसी तरह से, next है we, माफ करना, like animals blank also need water तो जो animal है उसके अलावा plants है उसे पीछे यह न, पानी तो इसमें प्लांट आएगा we get water from blank in our houses तो हमारा जो गर, वहां पे पानी आता है तो पानी कैसे आता है, छत से आता है नहीं आता न, तो हमें यहां पे टैप लिखने आए ठीक है इसी तरह से यहां पे एक question है राइट एनी six uses of water तो हमें six use लिखने है water के जिसमें आएगा कि किस तरह से use करते हैं तो इसमें six use आपको लिखने हैं इसमें आएगा drinking, bathing, cleaning clothes, फिर washing clothes, watering, plant, cleaning of house इस तरह से आपको जो भी याद आए अपने आप यूज़ करते हैं और सुबह से लेके साम तक वो six use लिखने हैं सेकंड है राइट एनी five natural source of water तो यहां पे क्या है natural source दिया है तो खुदरती तरह से हमारे पास पानी किस तरह से आता है तो जो river है उसमें तो हम पानी डालने नहीं जाते हैं वो खुद बखुद होता है इसी तरह से आपको river लिखना है ocean, फिर lake और waterfall इस तरह से आपको लिखना है sea b लिख सकते हो फिर है chapter fourth उसका true false यहां पे दिया है chapter fourth है उसका true false दिया है our house should be well ventilated and well decorated तो इसमें क्या आएगा true आएगा we should not greet the invited guests at our home तो इसमें आएगा false animals also have their shelter to protect themselves तो यह सही है तो true आएगा we should pay respect to all the elder people in the family तो इसमें भी true आएगा अब हम next लेंगे friends अब क्या है कि question answers आएगे और अभी से बच्चे इतने घबरा जाते हैं कि इतना बड़ा question और parents भी कई बोल देते हैं कि इतना छोटे बच्चे हैं और इतने बड़े spelling वो कैसे कर पाएगे पर ये घलत है आप अभी से ऐसे बोलोगे तो आगे बच्चे नहीं कर पाएगे तो आपको भी बोलना है कि अभी बच्चे को भले ना इतना आ रहा है आगे वो जितने बड़े होंगे उतना बड़ा question आएगा छोटा तो होने वाला नहीं है तो आप उनको हो सके तुद्ने प्रैक्टिस करवाओ कि वो लिख पाए तो यहाँ पे question answers है वो वहाँ पे क्या फर्स्ट टाइम आया हुआ था ना छोटा तो छोटा कहाँ पे रहता था था छोटा लिवड इन लार्ज पाइप ठीके इसका answer इस तरह से आएगा फिर आएगा यह पीछे वाला essay की वैसे ही लिखना है वेन ही लिष्ट कम टू अमेड़ाबाद फॉर दो फर्स्ट टाइम नेक्स्ट क्विशन है वास छोटू अलान वेन ही कम टू अमेड़ाबाद वो अकेला ही आया था ना अमेड़ाबाद में फिर थर्ड प्विशन है तो जो छोटू है वो वर्लियस परपस से पाइप यूज करता था ना जैसे कि वो पैक तो रहने के लिए उसने उसे अपना घर बनाया था वहाँ पे ही वो खाना बनाता था खाना खाता था उसके फ्रेंड के साथ बैठता था सब कुछ वो पाइप के अंदर ही करता था फिर नेक्स्ट है वो जो है इनड़ा छोटू आफटर सम टाइम तो थोड़े डाइम के बाद उस छोटू से कौन मिलता है तो मोनू आता है ना तो मोनू जो इनड़ा छोटू आफटर सम टाइम फिर है इसका अंसर आएगा किसी को भी पसंद रहे नहीं है कि अखेले रहे फिर है क्वेशन आपके गर में जितने भी मेंबर है उसका अंसर आपको लीखना है अगर 5 है तो 5, 4 है तो 4, 6 है तो 6 रइट अबाउट दिफरेंट पार्ट्स ओफ यर हाउस वट दो इकाल दें फिर आपके गर में कितने रूम है निस जो होम है उसमें कितने रूम है और उसमें जो भी है वो लिखने है जैसे के किचिन है फिर लिविंग रूम है, बात्रूम है, टॉइलेट है, श्टडी रूम है, किचेन है इस तरह से आपको सब अलग-अलग करके डिवाइड करके लिखने है फिर इसमें आएगा कि आपको सबसे ज्यादा कौन सा कमरा पसंद है और क्यों पसंद है, तो वो आपको लिखना है जैसे कि कई बच्चों को टीवी पसंद होती है क्योंकि टीवी वाले रूम में टीवी देखने को मिलता है तो आप वो लिख सकते हो, जो आपको पसंद है वो अगर आपके घर पे पैट है, तो उसका नाम लिखना है हो तो और नहीं है तो आपको no लिखना है फिर है match it तो यहाँ पर जो दिये है उसके सामने उसके सही answer लिखने है जैसे कि bedroom bathroom, drawing room और kitchen अब आपको बता नहें तो bedroom में हम क्या करते हैं sleeping करते हैं तो सोने के लिए जाते हैं तो then sleeping आएगा फिर bathroom है तो यहाँ पर taking bath और washing फिर है drawing room तो drawing room में कौन बेटता है कोई guest आता है तो वही बेटते हैं तो welcoming guest और kitchen का use क्यों होता है खाना बनाने के लिए तो preparing a food ठीके अब है circle the odd इसमें से जो odd है उस पर आपको circle बनाने हैं तो drawing room है तो drawing room में क्या-क्या होता है तो friends drawing room तो television, sofa, table lamp और bathtub तो यह तीन तो चीज होती है पर यह bathtub नहीं होता है ठीके तो जो यह odd है इसलिए आपको यहाँ circle बनाना है circle करो, tick करो या underline कुछ भी आप कर सकते हो next है bedroom तो bedroom में stove होता है guest stove नहीं होता ना तो हमें stove पर tick करना है क्योंकि bedroom में sofa, almira या bed हो सकता है पर guest stove नहीं हो सकता फिर है study room तो study room में table, guest stove, box self और chair study room है वहाँ पर guest stove की कोई जरूरत नहीं है वहाँ kitchen में होता है तो हम इस पर odd करेंगे फिर है kitchen तो kitchen के अंदर guest stove होता है sour नहीं होता है almira और fridge होता है थीक है almira कई क्या है कि kitchen में almira में बरतन रखने के लिए भी रखते हैं इसलिए तो sour पे हम take करेंगे इसे तरह से next है fill in the blank in the blank first इसमें भी मैंने option नहीं लिखे मैं आपको फिर से remind कराती हूँ कि मैं बगेर option के ही paper बनाती हूँ first है we should decorate our house by making blank ठीक है तो इसमें क्या है रंगोली आएगा हम decorate करते हैं ना घर को तो किसे करते हैं रंगोली बनाते हैं ना फिर है we need a blank to live safely तो हमारा जो घर है उसे हम अच्छे से safe करते हैं तो house आएगा यहां पे the place where we live is cold a blank तो इसमें आएगा house हम उसे house कहते हैं ठीक है अपना घर होता है ना फिर है a house has many blank तो वहां पे आएगा room और डबलो एम एस rooms फिर है a blank house is made of bricks, cement, wood, iron bar इस एक्सरा तो इसमें आएगा पकका house हमने second में भी पताया था ना second में भी सिखे हुए है पका house, कच्चा house ठीक है फिर next है a blank protect us from danger किस लिए danger होता है, क्या danger होता है तो जो घर है कहीं बाहर भी गए हो तो हमें घर याद आता है ना किसी तरह हमें बाहर किसी डेंगर चीज से प्रोटेक्ट करता है हमारा घर होता है वह हमारे लिए safe होता है ठीक है तो ये हमारा पूरा पेपर हो गया अब आपको तो friends ये पूरा पेपर में ने दिया है जो तो हमारी पास 4 पेपर हो गये और exam में 6 lesson आने वाले हैं तो ये सब आप पहले learn कर लेना और फिर ये पेपर देना तो आपको समझ में आएगा कि आपको कितना आ रहा है और आपके जैसे दूसरे students हो तो उनको ये share करना भूलना नहीं और like करके comment में बताना और कोई help शहिए तो वीडियो देखने के लिए धन्यवाद थैंक यू